हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग का सेकेंड चैप्टर जो कि मैंने ख़त्म कर दिया, वो चल रहा था पावर पॉइंट में। आप लोग को व्यूज़ पढ़ने थे, तो आप लोग को उसमें मास्टर व्यू पढ़ने थे और प्रेजेंटेशन किस किस व्यू में शो होता है वो पढ़ना था। तो normal view, slide show view, outline view and note page view and reading view. Reading view को हम लोग स्लाइड शो भी बोलते हैं, ठीक है। तो उसका मैंने ऑब्जेक्टिव आप लोगों को सॉल्व करने दिया था, तो आई होप आप लोगों ने सॉल्व किया हो, और नहीं सॉल्व किया हो तो ये वीडियो देख के बना लोगे, और जो सॉल्व किए हो वो मिलवा मिला लोगे, ठीक है। तो सबसे पहला है कि to open slide master view. Slide master view को ओपन करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ता है, तो क्लिक ऑन, पहले हम लोग व्यू टैब पे जाते हैं और फिर सिलेक्ट स्लाइड मास्टर ऑप्शन, इसलिए इसमें क्या होगा, ए व्यू और slide show slide master view, ठीक है। फिर सेकेंड है blanks is a type of master view of power point. इसमें मास्टर व्यू कौन कौन है, तो स्लाइड मास्टर ही एक मास्टर व्यू है, बाकी मा, कोई मास्टर व्यू है ही नहीं, ठीक है। तो इसमें ए में भी होगा, इसमें भी ए होगा। फिर ये set all the slide in the form of thumbnail, कौन से छोटे छोटे इमेजेस की तरह थंबनेल की तरह ये स्लाइड को शो करता है, तो नॉर्मल व्यू एक थंबनेल की तरह सारे स्लाइड्स को शो करता है, ठीक है। इसमें भी ए होगा। फिर ये allow you to type notes for the current slide, मैंने बताया था कि किसी भी स्लाइड के साथ हम टाइप साथ में एक नोट्स टाइप कर सकते हैं, तो वो होता है नोट पेज व्यू में, ठीक है। तो इसमें सी होगा। फिर फिफ्थ में इंक्लूड द कंट्रोल to flip through the slide, ये बोल रहा है वैसा कंट्रोल जिसे हम लोग स्लाइड को फ्लिप कर सके, तो ये आप लोग के बुक में नहीं दिया हुआ है, पर इसका जो आंसर होगा वो होगा रीडिंग व्यू, ठीक है। फिर power point view support how many monitor by default, तो मैंने बताया था पावर पॉइंट जो है वो दो मॉनिटर को एक साथ ये कर चला सकता है, ठीक है। मतलब एक प्रेजेंटेशन पावर पॉइंट के ज़रिए हम दो मॉनिटर पे एक बार में चला सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का टिक द करेक्ट. अब आता है आप लोगों का फिलिंग द ब्लैंक्स. तो फिलिंग द ब्लैंक्स क्या है, first which is the default view that we seen when we first start M S PowerPoint. हम लोग M S power point start करते हैं तो कौन सा व्यू जो है वो सबसे पहले शो होता है हम लोग को, तो नॉर्मल व्यू ही है जो सबसे पहले हम लोग को पावर पॉइंट में शो करता है। फिर which view display the outline of the slide in the slide pane, कौन से इंस्टेड ऑफ थंबनेल, कौन सा व्यू जो है वो हम लोग को स्लाइड जो है वो आउटलाइन की तरह दिखाता है, मतलब उसका जो मेन लाइन होगा वो शो करेगा हमारे लेफ्ट पैन में, स्लाइड पेन में, इंस्टेड ऑफ थंबनेल फ़ोटो के जगह आउटलाइन शो करता है, इसीलिए वो हो जाता है आउटलाइन व्यू, ठीक है। तो आप लोग को सारे यहाँ से देख के ही भरने हैं, ठीक है। पर इसमें एक बात आप लोग देखोगे कि जिस प्रकार से भरा हुआ है ना उसी प्रकार से आंसर दिया हुआ है, one two three four five, तो शायद ये गलती से वैसा हो गया होगा, ठीक है। तो फिर नोट्स पे view allow us to type note, अब जो व्यू हम लोगों को टाइप कर, नोट टाइप करने में करेंट स्लाइड के लिए मदद करता है, वो है नोट्स पेज व्यू, ठीक है। फिर four, slide sorter view help you to sort and organize the sequence of the slide. Slide sorter view का क्या काम है, कोई भी स्लाइड को हम लोग सॉर्ट और ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, ठीक है। We can set only background using background style. कोई भी बैकग्राउंड को सेट करने के लिए हम लोग को स्लाइड में हम लोग को बैकग्राउंड स्टाइल का उपयोग करना पड़ता है बैकग्राउंड ग्रुप से, ठीक है। ये हो गया आप लोग का फिल इन द ब्लैंक्स। अब है tick the correct option and tick the correct statement and cross out the wrong. तो ये जो सही है उसे सही करना है, जो गलत है उसे गलत करना है। इस स्लाइड थीम है built in slide slide layout and background graphic. सभी स्लाइड के पास एक अपना स्लाइड लेआउट और बैकग्राउंड ग्राफिक होता है। तो हाँ, अगर हम चाहें तो कोई भी स्लाइड को अलग-अलग बैकग्राउंड दे सकते हैं, ठीक है। उसका अपना एक बैकग्राउंड हम लोग तय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सही है। We can modify individual slide layout. हाँ, कोई भी स्लाइड को हम लोग, ये एक स्लाइड को हम लोग उसको एडिट कर सकते हैं एम एस पावर पॉइंट में, ठीक है। तो इसका भी हो जाएगा, ठीक। फिर editing the slide master reapply the changes to the existing slide in PowerPoint. देखो स्लाइड मास्टर में कोई भी एडिट करने के लिए हम लोग को उस, उसमें जो चेंजेस करते हैं वो फिर से अप्लाई करना पड़ता है, ठीक है। ये मैंने पहले भी आप लोगों को बताया, तो इसमें टिक होगा। We can edit font scheme in M S PowerPoint. हाँ, हम लोग फॉन्ट स्कीम चेंज कर सकते हैं एम एस पावर पॉइंट में, ठीक है। तो इसमें भी क्या हो जाएगा, सही। Normal view allow us to type the, तो आप लोगों को तो पता है टाइप नोट तो होगा नहीं नॉर्मल व्यू में, क्योंकि वो नोट्स पेज व्यू में होता है, तो यहाँ पे क्या होगा, रॉन्ग होगा, ठीक है। ये हो गया आप लोगों का पूरा ऑब्जेक्टिव जो मैंने सॉल्व करवा दिया। अब है यहाँ पे कुछ क्वेश्चन है जो आप लोग को बना लेना। फर्स्ट क्वेश्चन है write the use of slide master view. पहला क्वेश्चन में आप लोगों को स्लाइड मास्टर व्यू का यूज लिखना है। दूसरा name the different slide view available in M S PowerPoint. इतना कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड व्यू होते हैं वो आप लोग को लिखना है। तो चारों जो पांचों हैं उनका नाम लिखोगे, ठीक है। फिर है distinguish between normal view and slide sorter view. Normal view और स्लाइड सॉर्टर व्यू में डिफरेंस निकालना है। How we can add text to our presentation, इसका लिखना है। ये शायद आपके बुक में है या नहीं है, देख लेना आप लोग, नहीं रहेगा तो मैं बता दूंगी, ठीक है। Write a few words about reading view, और रीडिंग व्यू के बारे में भी आप लोगों को लिखना है। आप चाहो तो आप लोग फोर्थ क्लास के बुक्स का भी हेल्प ले सकते हो, क्योंकि उसमें भी आप लोग को ये पढ़ना है, ठीक है। तो उसका भी हेल्प लेके आप लोग क्वेश्चन आंसर बना सकते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इन सारे क्वेश्चन का आंसर बना दे दूँगी, पर आप लोग क्वेश्चन बनाने का ट्राई करोगे।